Hello friends, मैं ना विक्की और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो गाइज़ आज मैं बात करने वाला हूं कि आप अपने oppo के डिवाइसेस में क्लोन ऐप्स को कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो चलिए इस Video को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे मैं अपनी फ़ोन की स्क्रीन पे आ गया हूँ और मैं आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे मैंने व्हाट्सएप और फेसबुक का क्लोन बना के रखा हुआ है। तो इनको कैसे डिलीट करना है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना कि अपना सेटिंग ऐप ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ पे ऐप क्लोन का फीचर देखने को मिलता है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। तो आपको जिसका भी क्लोन बनाया होगा तो उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे इसे डिसेबल कर देना है। डिसेबल करने के बाद आपको डिलीट पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो क्लोन है डिलीट नहीं हो रहा है। तो इसके लिए आपको करना कि आपने जो फेसबुक पे लॉक लगा रखा है उसको सिंपली पहले हटाना होगा, तभी ये क्लोन आपका डिलीट होगा। तो इसके लिए करना कि आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ पे सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको एकदम नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे करने के बाद आपको एंड में ऐप लॉक का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको अपना पिन डाल देना है। पिन डालने के बाद ये सिंपली ओपन हो जाता है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको फेसबुक को ढूंढ लेना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे फेसबुक पे लॉक लगा हुआ है, तो आपको सिंपली इसे डिसेबल कर देना उस पर क्लिक करके। और यहाँ पे मैं बैक आता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये क्लोन डिलीट हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे मैं ऐप क्लोनर पे जाता हूँ और फेसबुक पे क्लिक करता हूँ और इसे डिसेबल करता हूँ और डिलीट पे क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे फेसबुक का जो क्लोन है वो डिलीट हो चुका है। मैं आपको सिंपली यहाँ पे स्क्रीन पे दिखा देता हूँ कि ये डिलीट हुआ है कि नहीं। तो आप देख सकते हो व्हाट्सएप और फेसबुक दोनों का क्लोन मैंने डिलीट कर दिया है। तो गाइस इसी तरह आप अपने oppo के डिवाइसेस में क्लोन ऐप्स को इजीली डिलीट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये Video अच्छी लगी होगी। Video अच्छी लगे तो प्लीज़ Video को लाइक कर देना और चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और प्रेस कर लेना। मिलते हैं फिर एक न्यू इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।